Hello everyone, welcome to the channel of KV Teachers Guild. Students, today in this video we are going to start a new chapter of class 6th English, which is a different kind of school. एक अलग तरह का स्कूल, एक अलग तरीके का विद्यालय। तो आप सभी विद्यालय जाते हैं, आप सभी स्कूल जाते हैं, मोस्टली स्कूल्स आपने देखे होंगे ऑलमोस्ट एक ही तरह के होते हैं, सभी में वही बुक्स होती हैं, आप बुक्स पढ़ते हैं, टीचर आपको समझाते हैं, आप फिर उन चीज़ों को लर्न करते हैं, क्वेश्चन आंसर्स अपनी कॉपी में लिखते हैं, फिर एग्जाम में जाते हैं तो वही चीज़ें एज इट इज़ उसमें पेस्ट कर देते हैं। तो यही ऑलमोस्ट सब जगह सिस्टम है। कहा जाता है कि स्कूल एक massive copy paste of knowledge हो गया स्टूडेंट्स के लिए। कुछ नया आप नहीं सीख रहे हैं, कुछ करके आप नहीं देख रहे हैं, जो आपको बताया जा रहा है एज इट इज़ आपके दिमाग में जा रहा है और वही आप जाके सिर्फ उसको वॉमिट कर देते हैं अपनी आंसर शीट के ऊपर। लेकिन इस चैप्टर में आपको आज एक बिल्कुल अलग तरह का विद्यालय दिखाया जाएगा, अलग तरीके का स्कूल दिखाया जाएगा, जहाँ पर आपको चीज़ें सिर्फ थियोरेटिकली नहीं बल्कि प्रैक्टिकली करके देखनी होती है। और वो कितना इंटरेस्टिंग होगा ये तो चैप्टर हम जब पढ़ेंगे तभी आपको समझ में आएगा। शुरू करते हैं। जो न्यू वर्ड्स आपके होंगे, मैं जब वर्ड्स आएंगे तभी आपको एक्सप्लेन कर दूंगी। अगर कोई भी बच्चा नया हो चैनल पर तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे कि नेक्स्ट टाइम कोई भी वीडियो आपकी क्लास की आती है तो वो आप मिस ना करें। Okay, let's begin now. Before you read, आप पढ़े उससे पहले कुछ इन्फॉर्मेशन है आपके लिए। Do you know these words? क्या आप इन वर्ड्स को जानते हैं? If you don't find out their meanings, शायद से ये वर्ड बहुत ज़्यादा यूज़ होंगे इसमें, तो इनके मीनिंग आपको पता होनी चाहिए। चलिए देख लेते हैं। बैंडेज, बैंडेज बोलते हैं हम पट्टी को। जैसे कई बार आपको चोट लगती है, आप बैंडेज बांध देते हैं, कोई कपड़ा या फिर कपड़े की कोई भी वो बैंडेजेस आती भी है, उसको बैंडेज कहा जाता है। आँख पे अगर पट्टी बांध दी है इस बच्चे ने तो इसको भी बैंडेज बोला जाएगा, ब्लाइंड फोल्ड करने के लिए जो आप यूज़ करते हैं। नेक्स्ट है क्रच। क्रच कहा जाता है बैसाखी को। आपने शायद देखी होगी, नहीं देखी होगी तो कुछ आपकी स्टिक्स होती है बैसाखी, डंडे होते हैं जिनको आप अपनी आर्म पेट के नीचे रख के सपोर्ट करके चलते हैं। जो लोग जिनके पैर काम नहीं करते जनरली वो यूज़ करते हैं क्रचेस का। Next is cripple. Cripple meaning कोई विकलांग व्यक्ति, आपकी बॉडी का कोई भी पार्ट अगर काम नहीं करता तो फिर क्रिपल कहा जाएगा उसको। नेक्स्ट is honour, मतलब सौभाग्य। कोई काम आप करना चाहते हैं, आपको वो करने का मौका मिला, आपको लगता है कि कितना अच्छा हुआ मैंने ये किया, तो मैं बहुत ऑनर्ड हूँ, सौभाग्य है मेरा। नेक्स्ट is misfortune. Misfortune कहेंगे बैड लक, दुर्भाग्य। मिसफॉर्च्यून है कि आपके साथ ऐसा हुआ। सिस्टम तो आप जानते हैं, पूरी एक व्यवस्था, एक प्रणाली, एक जो होता है आपका एक पूरा फ्रेमवर्क है जिसमें चीज़ों को करने के कुछ मेथड्स हैं, है ना, वो पूरा सिस्टम। तो ये वर्ड्स हैं आपके बैंडेजेस, क्रच, बैंडेजेस पट्टी, क्रच बैसाखी, क्रिपल विकलांग, अपंग व्यक्ति, ऑनर सौभाग्य, मिसफॉर्चून दुर्भाग्य, and system is system only. इसका हिंदी में सिस्टम इजी वर्ड है वैसे समझने के लिए। Look at the picture in the unit, इसमें जो आपको पिक्चर दी हुई है उनको देखिए पिक्चर्स को, and guess in what way the school may be different from other school. और देखिए ये स्कूल बाकियों से कैसे अलग है। ये बच्चे ने जो बैंडेज लगाई हुई है, अभी पढ़ेंगे कि क्यों इसने लगाई है, क्या इसको दिखाई नहीं देता या फिर क्या बात है ऐसी कि स्कूल में क्या ऐसी चीज़ सिखाई जा रही है ब्लाइंड फोल्ड करके लोगों को। ओके, चलिए स्टार्ट करते हैं different kind of school. I had heard a great deal about Miss Beam's school, but not till last week did the chance come to visit it. मैंने बहुत सारी चीज़ें, बहुत बड़ी बड़ी बातें सुनी हैं मिस बीम के स्कूल के बारे में, लेकिन पिछले हफ्ते तक मुझे चांस ही नहीं मिला था कि मैं उनके स्कूल को विज़िट कर सकूं, एक बार देख सकूं कि ऐसा है क्या, लोग इतनी ग्रेट क्यों बताते हैं, इतना अच्छा स्कूल क्यों बताते हैं उसे। ओके, when I arrived, जब मैं गया वहाँ पर स्कूल में, there was no one in sight, कोई भी मुझे साइट में नज़र के सामने दिखाई नहीं दे रहा था। But a girl about twelve, सिर्फ एक लड़की दिख रही थी जो लगभग बारह साल की रही होगी, आप ही की एज की लगभग। Her eyes were covered with a bandage, एक पट्टी से उसकी आंखें बंधी हुई थी। And she was being led carefully, और उसको लीड कर रहे थे, मतलब ले जाया जा रहा था बहुत केयरफुली, बहुत सावधानी से। बिटवीन द फ्लावर बेड्स, वहाँ के जो फूलों की क्यारी थी उनके बीच से उसको ले जाया जा रहा था। बाय अ लिटिल बॉय, एक छोटे बच्चे के द्वारा, वो उसकी हेल्प कर रहा था वहाँ से जाने में। Who was about four years younger, जो उससे लगभग चार साल छोटा रहा होगा। She stopped, वो रुकती है। And it look like she asked him who had come, और ऐसा लगा कि उसने पूछा किसी से कौन आया है। बैंडेज बंधी हुई थी, वो देख तो नहीं सकती, लेकिन आप देखिए कई बार आपको आवाज़ से सुनाई दे जाता है, फिर पैरों की आहट शायद सुनाई दी होगी, उसे लगा कोई आया, तो उसने इस बच्चे से पूछा। He seem to be describing me to her, और ऐसा लग रहा था कि वो मुझे डिस्क्राइब कर रहा है कि एक आदमी आया है, डिस्क्राइब करना किसी को उसने क्या पहना है, कितना बड़ा है, ऐसे उसके बारे में, मेरे बारे में वो शायद छोटा बच्चा उसको बता रहा था। Then they passed on, उसके बाद वो वहाँ से चले गए। Okay, Miss Beam was all that I had expected. Miss Beam बिल्कुल वैसी ही थी जैसे मैंने एक्सपेक्ट किया था, उम्मीद किया था। मिडिल एज, मिडिल एज की रही होंगी, मिडिल एज बोलते हैं forty to fifty around. Full of authority, पूरे अधिकार वाली जो होती है अथॉरिटी के साथ। अगर नॉर्मल, वैसे अथॉरिटी मतलब अधिकार होता है, लेकिन नॉर्मल लैंग्वेज में अगर मैं बोलूँ तो रॉब वाली जिसे आप कहते हैं, कोई व्यक्ति उसका रॉब होता है, बात मानी जाती है, उसे हम कहते हैं कि he is full of authority.
येट काइंडली, लेकिन कई लोगों का जो रौब होता है थोड़ा सा वो अहंकार में आ जाते हैं, लेकिन वो बहुत काइंडली, बहुत दयालु थी एंड अंडरस्टैंडिंग, और समझदार भी थी, जो दूसरों की आ, मतलब बातों को समझ जाए, अंडरस्टैंडेबल हो। Okay, her hair was beginning to turn grey, उनके बाल सफ़ेद होने लगे थे। And she had the kind of plump figure, थोड़ी सी प्लम्प, थोड़ी सी फैट थी वो। एंड uh, प्लम्प बोलते हैं थोड़ा सा जो फैट भी हो और थोड़ा सा हाइट में भी छोटा, उसको प्लम्प कहा जाता है। That is likely to be comforting for the home sick child, जो कि बच्चे होम सिक रहते हैं, घर की बहुत याद आती है उनको, ऐसे लोग बड़े कंफर्टिंग लगते हैं। तो उनको देख के ऐसा लगता था थोड़ी काइंड भी है, रॉब चलता है लेकिन अंडरस्टैंडिंग भी है, बात समझती भी है, और फिगर भी थोड़ी ऐसी है, कोई ऐसी नहीं बहुत लंबी और जो वो होते हैं कि आपको डांटेगी, ऐसा नहीं था, कंफर्टिंग फील देता था उनको देख के। I asked her some questions about her teaching methods, मैंने उनसे उनके टीचिंग मेथड के बारे में कुछ क्वेश्चंस पूछे, which I had heard were simple, जो मैंने सुने थे और सिंपल ही क्वेश्चंस थे। No more than is needed to help them to learn how to do things. तो वो बताती हैं मिस बीम की चीज़ों को करने के लिए जितनी ज़रूरत है हम उससे ज़्यादा नहीं पढ़ाते। किन चीज़ों को करने के लिए? सिंपल स्पेलिंग्स लर्न करने के लिए जितनी ज़रूरत है, adding, subtracting, multiplying and writing, लिखने के लिए, ऐड करने के लिए, सब्ट्रैक्ट, मल्टीप्लाई करने के लिए, स्पेलिंग्स के लिए जितना पढ़ाने की ज़रूरत है हम उतना ही पढ़ाते हैं, उतनी ही उनकी हेल्प करते हैं, उससे ज़्यादा नहीं। No more than is needed. Okay, जैसा कि उन्होंने कहा भी कि मैंने उनसे उनके टीचर टीचिंग मेथड के बारे में पूछा, जो मुझे लगता था, बताया गया था कि बहुत सिंपल है, तो उन्होंने कहा कि ऐसा कोई स्पेशल टीचिंग मेथड नहीं है, हम बस उतना ही बच्चों को कराते हैं जितनी ज़रूरत है इन नॉर्मल चीज़ों को करने के लिए, add, subtract, multiply, writing and simple spellings. The rest is done by reading to them and by interact interesting talk during which they have to sit still and keep their hands quiet. और बाकी जो चीज़ें हैं, जो रेस्ट is done, बाकी चीज़ें की जाती है बाय रीडिंग टू देम, उनको वो चीज़ रीड करा के, बाय इंटरेस्टिंग टॉक्स, इंटरेस्टिंग बातें करके उनसे, during which they had to sit still. और जब ये ऐसा हो रहा हो, रीड किया जा रहा हो या फिर इंटरेस्टिंग कोई बात हो रही हो, तो उनको स्टिल बैठना होता है। स्टिल मतलब होता है बिना मोमेंट के, इधर उधर हिले डुले, and keep their hands quiet, और अपने हाथों को एकदम, हाथ बिल्कुल क्वाइट होने चाहिए। ये नहीं कि आप कोई मोमेंट कर रहे हैं, कुछ खा रहे हैं, एक दूसरे से बातें कर रहे हैं, या फिर अब इसको मार दिया इधर, कोई मोमेंट नहीं होनी चाहिए, हैंड बिल्कुल क्वाइट होनी चाहिए। There are practically no other lessons, और प्रैक्टिकली इसके अलावा कोई और लेसन हम उन्हें नहीं देते हैं। ओके, तो जब ये चीज़ें बस उतना ही पढ़ाते हैं जिसमें ये सिंपल ये चीज़ें कर पाए, बाकी की चीज़ें रीडिंग और इंटरेस्टिंग टॉक्स के थ्रू होती है, और तब उनको बिल्कुल शांत, मतलब ना मुंह से कुछ बोलना है, ना ही हाथ से कोई भी मोमेंट करनी है, शांत बैठ के बच्चे सुनते हैं। और इसके अलावा कोई भी लेसन हमारे स्कूल में नहीं होता। ये हमारा टीचिंग मेथड है।
The real aim of this school is not so much to teach thought as to teach thoughtfulness. असली जो एम है हमारे स्कूल का, मेन जो हम चाहते हैं कि हम बच्चों में इनकलकेट करें, is not so much to teach thought, कि हम उनको बहुत ज़्यादा थॉट ना सिखाएं कि देखो आपको ये करना है, रटा दे, सच बोलना है, दूसरों के साथ ऐसे बिहेव करना है, वो हम नहीं सिखाते, बहुत ज़्यादा थॉट नहीं सिखाते, बल्कि हमारा मेन एम क्या है, एज टू टीच थॉटफुलनेस, उनको थॉटफुलनेस सिखाना ताकि वो खुद चिंतनशील हो, खुद सावधान रहे कि उनको कैसे बिहेव करना है, खुद सोचे कि क्या रैशनल है किसी चीज़, किसी भी सिचुएशन में कैसे बिहेव करना सही रहेगा। उसको हम कहते हैं थॉटफुलनेस, कि आप कोई भी काम करने से पहले जब सोचते हो दूसरों के बारे में, मतलब आप थॉटफुल है। ओके, तो हम उनको थॉट नहीं सिखाते कि ये सही है ये गलत है, बल्कि थॉटफुलनेस सिखाते हैं ताकि वो खुद डिफ्रेंशिएट कर सके सही और गलत में। काइंडनेस टू अदर, दूसरों के प्रति वो काइंड रहे, दयालु रहे, एंड बीइंग रिस्पॉन्सिबल सिटीजन, और एक कंट्री के एक रिस्पॉन्सिबल सिटीजन बने। Look out of the window a minute will you, बाहर देखो एक बार खिड़की के, आप देखेंगे, वो बोलती हैं राइटर को। I went to the window, मैं विंडो की तरफ जाता हूँ, which overlooked a large garden, a playground at the back, जिसमें कि बड़ा सा एक गार्डन था पहले और उसके पीछे एक प्ले ग्राउंड था। What do you see, Miss Beam asked, आपको क्या दिखाई दे रहा है, मिस बीम मुझसे पूछती हैं। I see some very beautiful grounds, मुझे कुछ बहुत ही सुंदर ग्राउंड्स दिख रहे हैं, I said, and a lot of jolly children, बहुत ही खुश जो है बच्चे भी दिखाई दे रहे हैं। It pains मी, लेकिन मुझे बहुत ही दुख होता है देख के, दो जबकि to see that they are not also healthy and active looking, कि सभी बहुत हेल्दी नहीं है, एक्टिव नहीं दिख रहे हैं। When I came in, जब मैं अंदर आया, I saw one poor little girl being led about, मैंने देखा कि एक बेचारी जो लड़की थी, पुअर मतलब यहाँ गरीब नहीं होगा, बेचारी भी बोला जाता है, एक बेचारी लड़की जिसके लिए आप बैड फील करते हो, that is उस, उसके लिए भी पुअर वर्ड हम यूज़ करते हैं। एक लड़-, छोटी लड़की थी जिसको कि कोई रास्ता दिखा रहा था, लेड अबाउट, लेड करना, लीड करना मतलब आगे की तरफ लेके जाना। She has some trouble with her eyes, उसकी आंखों में शायद कोई प्रॉब्लम रही होगी। Now I can see two more with same difficulty, मुझे दो और बच्चे ऐसे ही दिखाई दे रहे हैं, सेम प्रॉब्लम उन्हें भी है, मतलब उन्हें भी दिखाई नहीं दे रहा और कोई उनको रास्ता दिखा रहा है। And there is a girl with crutch, और एक लड़की भी है जिसने जो बैसाखी पर है, क्रचेस यूज़ कर रही है वो, uh, watching the other at play, और बाकियों को खेलते हुए देख रही है, मतलब उनके साथ खेल नहीं सकती। She seems to be a hopeless cripple, बेचारी बिल्कुल ही होपलेस, बड़ी ही निराश, बहुत डिसअपॉइंट लग रही है। क्रिपल मतलब जो विकलांग है, ऐसी वो दिखाई दे रही है, खेल नहीं सकती, साइड में खड़ी होकर अपने क्रचेस पे सिर्फ देख रही है। मिस बीम लाफ्ट, तो मिस बीम इस बात पे हंसती है और कहती है, ओ नो, अरे नहीं, she said, she is not really lame, वो सच में लेम लंगड़ी नहीं है।
This is only her lame day, आज उसका लेम डे है। अच्छा, लेम डे है मतलब आज उसको एक्ट करना है जैसे वो चल नहीं सकती, पैर में कोई प्रॉब्लम है। The others are not blind either, और बाकी जो है वो भी अंधे नहीं है। It is only their blind day, आज सिर्फ उनका ब्लाइंड डे है। I must have looked very surprised, मैं, मुझे बहुत ही सरप्राइज हुआ ये सुन के। फॉर she laughed again, जिसके बाद वो फिर से हंसने लगी। This is very important part of our system, हमारे सिस्टम का जो हम पढ़ाते हैं ये बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है। To make our children appreciate and understand misfortune, ताकि जो मिसफॉर्चून कई बार कई बच्चों के साथ हो जाता है, दुर्भाग्यपूर्ण कोई घटना ऐसी हो जाती है, वो उसको समझे और अंडरस्टैंड करे। सिर्फ ऐसा नहीं कि आपने किताबों में पढ़ लिया कि हाँ अगर पैरों में प्रॉब्लम हो तो हम ये यूज़ करते हैं, नहीं, आपको पता भी होना चाहिए कि वो कैसे होता है और कितनी परेशानी होती है उसमें। तो आप ऐसे बच्चों को अप्रिशिएट करें कि कितनी मेहनत ये कर रहे हैं, प्रॉब्लम होने के बाद भी पढ़ने की कोशिश कर रहे हैं, और समझे उस चीज़ को। We make them share in misfortune too, हम उनको मिसफॉर्चून को शेयर करना भी सिखाते हैं। Each term every child has one blind day, हर एक टर्म में, जैसे आपके यहाँ फर्स्ट टर्म सेकेंड टर्म होता है, हर एक टर्म में हर एक बच्चे का एक ब्लाइंड डे ज़रूर होता है। वन लेम डे, एक लेम डे होता है जिस दिन वो चल नहीं सकता, एक डेफ डे जिस दिन वो सुन नहीं सकता, वन इंजर्ड डे, एक दिन जब वो इंजर्ड रहता है, चोट लगी होती है उसको, एंड वन डम डे, एक दिन वो जब डम रहता है मतलब वो बोल नहीं सकता, गूंगा होता है। ड्यूरिंग द ब्लाइंड डे, जब उनका ब्लाइंड डे होता है, their eyes are bandaged absolutely, उनकी आंखों पे बिल्कुल अच्छे से पट्टी बांधी जाती है, and they are not, they are on their honour not to peep. और उसके बाद उनका, उनका ऑनर है, ये सौभाग्य है, और हम उनके ऊपर इतना भरोसा करते हैं, नॉट टू पीप, कि वो पीप नहीं करेंगे, झांकेंगे नहीं। कई बार होता है ना ब्लाइंड फोल्ड में से आप थोड़ा सा हटा के देख लेते हैं, नहीं, यहाँ पे, अ, ये ऑनर है आपका कि आप पीप भी नहीं करेंगे, कुछ नहीं देख सकते हैं आप। The bandages is put on overnight, रात को ही उनके, अ, जो आइज़ हैं उस पर बैंडेजेस बांध दी जाती है, एंड they wake blind, और वो उठते ही बिल्कुल ब्लाइंड की तरह है। This means that they need help with everything, इसका मतलब ये है कि उन्हें हर चीज़ में अभी हेल्प की ज़रूरत पड़ेगी। Other children are given the duty of helping them, बाकी बच्चों को ये ड्यूटी दी जाती है कि तुम्हें इनकी हेल्प करनी है, एंड लीडिंग देम अबाउट, और जहाँ भी इन्हें जाना आप उनको लीड करेंगे। They all learn so much this way, इस तरीके से वो बहुत सारी चीज़ें सीखते हैं, both the blind and the helpers. Blind भी बहुत चीज़ें सीखते हैं ऐसे लोगों के बारे में जो देख नहीं सकते, और हेल्पर्स भी कि कैसे उनकी हेल्प करनी है। There is no misery about it, और इसमें कोई बहुत ज़्यादा मिजरी यानी कि कष्ट भी नहीं होता, उन्हें परेशानी भी नहीं होती। Miss Beam continue, everyone is very kind, सभी आसपास के बच्चे बहुत काइंड है, जो ब्लाइंड है ऐसा नहीं कि बहुत उन्हें परेशानी झेलनी पड़ेगी पूरा दिन, नहीं, सभी बहुत काइंड है। And it is really something of a game, और ये सच में यही हमारा गेम है। Before the day is over though, Even the most thoughtless child realise what misfortune is. जब तक दिन ख़त्म होता है, जो सबसे थॉटलेस बच्चा है, जो कुछ नहीं सोचता, उसको भी पता लग जाता है कि मिसफॉर्चून होता क्या है, दुर्भाग्य होता क्या है, किसी के साथ ऐसा होता होगा तो उसको कैसा फील होता होगा। अब कभी भी आप फ्यूचर में ऐसे किसी बच्चे को देखेंगे तो आप वो चीज़ फील कर सकते हैं क्योंकि आपने उसको झेला है पहले। Okay, the blind day is of course really the worst. Blind day जब किसी का होता है तो वो सबसे बुरा होता है। But some of the children tell me that the dumb day is very most difficult. लेकिन कुछ बच्चों ने बताया कि जब डम डे होता है, जब वो बोल नहीं सकते, गूंगे वाला उनका जो दिन होता है वो भी बहुत मुश्किल होता है। We can not bandage the child's mouth, बच्चे के मुंह पे तो पट्टी नहीं बांध सकते। So they really have to exercise their will power. अब उनको उनकी जो will power है, अंदर की जो सशक्ति है, उससे ही काम लेना पड़ेगा। आप जितना भी बोलना चाहे आप बोल ही नहीं सकते, है ना। अब आंखों पे तो पट्टी है, आप देखना मतलब आँख खोलेंगे भी तो दिखेगा ही नहीं, वो तो ऑब्वियस है, लेकिन मुंह पे पट्टी भी नहीं है, हो सकता है बाई चांस गलती से आप बोल दे, तो वहाँ पे बहुत ही will power आपको स्ट्रांग रखनी है अपनी कि कुछ भी हो जाए वो चीज़ कांस्टेंट आपके दिमाग में रहनी चाहिए कि मुझे बोलना नहीं है। Come into the garden and see for yourself how the children feel about it. आइए आप खुद गार्डन में चलिए और देखिए कि बच्चे कैसा फील करते हैं इस बारे में। Miss Beam led me to one of the bandage girl. एक बैंडेज जो गर्ल थी जिसकी आंखों पट्टी बंधी हुई थी, मिस बीम उसके पास मुझे ले जाती है। Here is a gentleman come to talk to you. यहाँ पे देखिए एक जेंटलमैन आपसे बात करने के लिए आए हैं, said Miss Beam and left us. और उतना कह के वो उस बच्चे के पास उनको छोड़ के चली जाती है। Don't you ever peep, क्या तुम कभी इससे पट्टी से झांक के नहीं देखती हो? I asked the girl. मैंने लड़की से पूछा। ओ नो, अरे नहीं, she exclaimed, that would be cheating, ये तो चीटिंग हो जाएगी। But I had no idea it was so awful to be blind. लेकिन मुझे कभी आइडिया ही नहीं था कि ब्लाइंड होना इतना ऑफुल, इतना डरावना हो सकता है, इतना भयानक हो सकता है। You can't see a thing, आपको कोई भी चीज़ नहीं दिखाई देती। You feel you are going to be hit by something every moment. Her time ऐसा लगता है कि कोई आपको हिट ना कर दे, कोई चीज़ आपको हिट ना कर दे, आप गिर ना जाओ, ये डर लगा रहता है। It's such a relief just to sit down, और सिर्फ बैठ के ही बड़ा रिलीफ मिलता है, बड़ा आराम मिलता है। चलोगे तो ऐसा लगता है कि तुम्हें चोट लग जाएगी। ओके, तो पता लगता है कि जो लोग ब्लाइंड होते होंगे कैसी लाइफ वो जीते हैं। इनफैक्ट आप तो पहले देख सकते थे, एक ही दिन के लिए ब्लाइंड हो, आपको पता है चीज़ें कैसी है। जो लोग ब्लाइंड है उन्होंने चीज़ें कभी देखी ही नहीं, उन्हें पता ही नहीं कि क्या होता है ये सब, तो कितना, अ, कष्टकारी ये होता होगा, पेनफुल ये एक्सपीरियंस उनके लिए होता होगा। Are your helper, helpers kind to you, क्या तुम्हारे जो हेल्पर्स हैं, जो बच्चे हेल्प कर रहे हैं, वो काइंड है, दया, मतलब, अ, दयालु है आपके प्रति? फेयरली, बिल्कुल, but they are not as careful as I shall be when it is my turn. लेकिन वो इतने केयरफुल नहीं है, इतने सावधान नहीं है जितनी मैं होंगी जब ये मेरी टर्न आएगी, क्योंकि आपने वो चीज़ एक्सपीरियंस कर ली है, आपको पता है कि कैसे हेल्प करनी है। तो जब मेरी टर्न आएगी हेल्पर बनने की किसी ब्लाइंड की, तो मैं ज़्यादा केयरफुल रहूँगी। Those that have been blind already are the best helpers. जो पहले से ब्लाइंड रह चुके हैं वो सबसे अच्छे हेल्पर्स बनते हैं। It's perfectly ghastly not to see.
ये बिल्कुल गैस्टली मतलब टेरिफिक है, टेरिफाइंग है, भयानक है, खौफनाक है, ये सोचना भी कि आप देख नहीं सकते। I wish you would try, मैं चाहूँगी कि आप भी ट्राई करो कि कितना ये गैस्टली, गैस्टली मीनिंग टेरिबल, कितना बुरा है कि आप देख ना पाओ। तो जो लोग ब्लाइंड रह चुके हैं वो ज़्यादा अच्छे हेल्पर बनते हैं obviously. Shall I lead you anywhere, I asked. क्या मैं तुम्हें कहीं लेके चलूँ, मैंने उस, उस बच्ची से पूछा। Oh yes, she said, let's go for a little walk. हाँ चलो थोड़ी सी वॉक के लिए चलते हैं। Only you must tell me about things, लेकिन आपको मुझे चीज़ों के बारे में बताना पड़ेगा। I shall be so glad when today is over, मैं बहुत खुश होंगी जब आज का दिन ख़त्म होगा। The other bad days can't be half as bad as this, बाकी के दिन तो इसके आधे भी बुरे नहीं होते। Having a leg tied up and hopping about on a crutch is almost fun, I guess. मुझे लगता है कि आपका एक पैर नहीं है, जब पैर आपका टाई किया जाता है, बांधा जाता है और आपको हॉप करके कूद कूद के चलना पड़ता है क्रचेस के ऊपर, बैसाखी के ऊपर, तो मुझे लगता है बड़ा फन होता होगा, वो तो बड़ा मज़ा आता होगा। Having an arm tied up is a bit more troublesome, लेकिन अगर आपकी एक हाथ नहीं है, जब आपका एक हाथ टाई कर दिया जाता है, ये दिखाने के लिए, ये आपको महसूस कराने के लिए कि जिनके हाथ नहीं है उन्हें कैसा फील होता है, तो मुझे लगता है वो थोड़ा परेशानी भरा रहता होगा, थोड़ा ट्रबलसम रहता होगा। Because you can't eat without help, क्योंकि आप किसी की हेल्प के बिना खा नहीं सकते, and things like that. I don't think I will mind being deaf for a day, मुझे लगता है एक दिन में बहरी होने में तो मैं ज़्यादा माइंड करूँगी नहीं, at least not much, at least इतना नहीं करूँगी जितना मैं ब्लाइंड होके कर रही हूँ। But being blind is so frightening, लेकिन ब्लाइंड होना बहुत ही ज़्यादा फ्राइटनिंग है, बहुत ही ज़्यादा डरावना है। My head x, मेरा सर में दर्द हो गया है all the time just from worrying that I will get hurt, मेरे सर में दर्द यही सोच सोच के हो गया कि मुझे कहीं चोट ना लग जाए। वेयर are we now, हम अभी कहाँ हैं, वो बच्ची ने मुझसे पूछा। इन द प्ले ग्राउंड, हम अभी प्ले ग्राउंड में हैं। I said we are walking towards the house, हम अब घर की तरफ जा रहे हैं। Miss Beam is walking up and down the garden with a tall girl. Miss Beam जो है वो ऊपर और नीचे वॉक कर रही है गार्डन में एक टॉल गर्ल, एक लंबी लड़की के साथ। What is the girl wearing, my little friend asked. वो छोटी बच्ची ने पूछा, वो फ्रेंड बन गई अभी इनकी, कि लड़की ने पहना क्या है, क्योंकि अभी सारी चीज़ें आपको बतानी पड़ेगी। A blue cotton skirt and pink blouse, उसने एक ब्लू कॉटन की स्कर्ट और पिंक कलर का ब्लाउज पहना है। I think it's Millie, मुझे लगता है वो मिली है। She said. What colour is her hair, उसके बाल कैसे रंग के हैं? वेरी लाइट, बहुत हल्के कलर के हैं, ब्राउनिश होंगे ज़रूर। I said yes that's Millie, she is the head girl. हाँ वो मिली ही है, वो हेड गर्ल है। There is an old man tying up roses, एक बूढ़ा आदमी रोज़ को जो है वो बांध रहा है। I said yes that's Peter, हाँ वो पीटर है। He is gardener, he is hundreds of years old, वो हमारे यहाँ का माली है और वो सौ साल का है, लगभग कई सौ साल का है।
And here comes a girl with curly red hair, she is on crutches. और यहाँ फिर एक लड़की आ गई, मतलब ये पर्सन जो है उसको सभी चीज़ें बता रहा है कि देखो वहाँ पे वो है, गार्डन टाई कर रहा है, और एक लड़की आई है कर्ली हेयर, रेड कलर के हेयर है उसके, और वो क्रचेस के ऊपर है अभी। तो ये सबको पहचान रही है क्योंकि पहले देखा हुआ है सभी को। That's Anita, she said, वो अनीता है। ओके, मतलब आंखें बंद किए कि वो इमेजिन कर रही है कि अच्छा करली हेयर है, क्रचेस पे है, अच्छा आज क्रचेस का दिन अनीता का था। ओके, गार्डनर को भी इमेजिन कर रही है क्योंकि पहले देखा हुआ है obviously. And so we walked on, और ऐसे ही हम जो है चलते गए। Gradually I discovered that I was ten times more thoughtful than I ever thought I could be. और मुझे धीरे धीरे, ग्रेजुअली मतलब धीरे धीरे मैंने ये डिस्कवर किया अपने बारे में कि मैं अब लगभग दस गुना थॉटफुल हो गया हूँ, चीज़ों को समझने लगा हूँ अच्छे से, जो मैंने कभी सोचा था कि मैं हो पाऊँगा। जितना मैंने सोचा था कि मैं इतना थॉटफुल हूँ उसका दस गुना मैं अभी हो गया हूँ। I also realize that if I had to describe people and things to someone else, मैंने ये भी जाना, रियलाइज़ किया अपने बारे में, महसूस किया कि अगर मुझे बताना हो, डिस्क्राइब करना हो किसी को, लोगों को, दूसरों के बारे में, it made them more interesting to me, तो मुझे भी बहुत इंटरेस्ट आता है। आप देखिए, आप नॉर्मल चीज़ों को देख रहे हैं तो कुछ नहीं, लेकिन अगर आप किसी पर्सन को डिस्क्राइब करें, मान लीजिए आप फ़ोन पे है, वो नहीं देख सकता सामने क्या है, आप बताएंगे कि देखो एक लड़की है डांस कर रही है, अ, दो आदमी हैं जो जा रहे हैं, तो आप फिर और इंटरेस्टिंग हो जाते हैं, चीज़ों को इंटरेस्टिंगली ऑब्जर्व करते हैं। When I finally had to leave, जब मुझे फाइनली जाना पड़ा, I told Miss Beam that it was very sorry to go, कि मैं I am very sorry to go, मुझे बड़ा बुरा लग रहा है कि मुझे जाना पड़ रहा है, मतलब मैं यहाँ पे और रहना चाहता हूँ। आह, शी रिप्लाइड, तो मिस बीम रिप्लाई करती है, then there is something in my system after all, तो इसका मतलब मेरे सिस्टम में कोई तो बात है कि आप जाते हुए सॉरी फील कर रहे हैं और यहाँ पे रहना चाहते हैं। ओके, सो ये थी आप, ये था आपका चैप्टर, ई वी ल्यूकस ने ये लिखा है। आई एम श्योर ये जो आइडिया है ये आपको पसंद आया होगा। आप में से कभी कोई बड़ा हो के अगर एजुकेशन सिस्टम में जाता है तो इसको अप्लाई कर सकता है। So that's all students, thank you so much for watching.